स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Stirrups ka cutting length kaise nikalte hai, उसके लिए कौन सा फार्मूला यूज होता है। जब भी आप साइट पे वर्क करवाने के लिए जाते हैं एज ए इंजीनियर के पोस्ट पे, तो आपको लेबर कॉन्ट्रैक्टर को स्टील का कटिंग लेंथ बताना होता है कि कौन से डाया ऑफ बार का स्टील कितना कटिंग लेंथ उसका रहेगा, और डिफरेंट टाइप के शेप साइज़ के स्टील्स भी होते हैं। तो ड्राइंग में मेंशंस होता है, Stirrups होता है, टॉप बार होता है, बॉटम बार होता है, और डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर्स में डिफरेंट टाइप के शेप और साइज़ के बार्स यूज होते हैं। तो एज आ इंजीनियर अगर आप किसी भी साइट को ज्वाइन करते हो तो लेबर कॉन्ट्रैक्टर को आपको स्टील का कटिंग लेंथ बताना होता है कि कौन से स्टील का कटिंग लेंथ क्या होगा। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Stirrups ka cutting length kaise nikalte hai और उसके लिए क्या फार्मूला यूज होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे हम Stirrups ka cutting length निकालना जानते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि इस टाइप का एक Stirrups ले लिए, इसी टाइप का Stirrups बनता है जिसका एक लेंथ और विड्थ ले लिए। लेंथ कितने का हो गया, रेक्टेंगल शेप में है तो लेंथ हो गया 500 mm और विड्थ हो गया 300 mm। तो ये 500 mm है, रेक्टेंगल पोर्शन में है तो ये भी 500 mm होगा, और ये 300 mm है तो ये भी 300 mm हो गया। इसका जो एल लिए वो 100 100 mm का ले लिए, दो एल, ठीक है। कई केसेस में ये 50 का या 75 mm का लिया जाता है, जब स्ट्रक्चर बहुत ही छोटा हो तब लिया जाता है। जनरली Stirrups का एल 100 100 हम लेते हैं। तो अब इसके लिए कौन सा फार्मूला यूज होता है हम जान लेते हैं। तो इसके लिए एक फार्मूला यूज होता है two A plus B plus two L minus, ये ब्रैकेट हो गया, मझला ब्रैकेट, माइनस बेंड डिडक्शन। अब जान लेते हैं ए बी क्या है और एल क्या है। तो एल तो ये जो आया हुआ है वो है, और A, A is equal to A five hundred M M length और B is equal to width. तो ए बी आप जान गए कि क्या हो गया, ए फाइव हंड्रेड एम एम और B three hundred M M. L, L की वैल्यू हंड्रेड हंड्रेड एम एम दिया हुआ है, ऑल डायमेंशन जो है इसका वो एम एम में है, ठीक है। अब बेंड डिडक्शंस क्या होता है, तो बेंड डिडक्शंस का एक फार्मूला ये, ये होता है, आइए जान लेते हैं बेंड डिडक्शंस होता क्या है।
यहाँ पे आप देख रहे हैं हुआ हुआ है इस टाइप का। तो स्टील में एक गुण होता है कि जब भी स्टील को बेंड किया जाता है तो उसका जो कटिंग लेंथ होता है वो इंक्रीज हो जाता है, जो भी उसका लेंथ होता है वो इंक्रीज हो जाता है। तो वो कितना इंक्रीज, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि 45 डिग्री, फिर से है 90 डिग्री और फिर से है 135 डिग्री। तो ये अलग-अलग डिग्री पे बेंड होता है। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप 90 डिग्री पे बेंड हुआ है, ये भी 90 डिग्री पे बेंड हुआ है, यहाँ पे भी 90 डिग्री पे बेंड हुआ है और यहाँ पे 135 डिग्री पे बेंड हुआ है। ठीक है, तो इस बेंड का क्या रूल्स होता है, तो यहाँ पे देखिए कि फर्स्ट जो बेंड डिडक्शंस का रूल है वो फर्स्ट है 45 डिग्री पे अगर कोई भी स्टील बेंड होगा तो उसका जो लेंथ होगा वो कितना इंक्रीज हो जाएगा, वन डी। सेकेंड है 90 डिग्री पे बेंड होगा तो उसका लेंथ टू डी इंक्रीज हो जाएगा। थर्ड है कि 135 डिग्री पे अगर कोई स्टील बेंड किया जाता है तो उसका जो कटिंग लेंथ है वो थ्री डी इंक्रीज हो जाता है। और फोर्थ है कि 180 डिग्री पे अगर किसी स्टील को बेंड किया जाता है तो उसका जो कटिंग लेंथ है वो फोर डी इंक्रीज हो जाता है। अब देखिए डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, D is equal to dia of bar. ठीक है, D is equal to dia of bar हो गया। मतलब जिस जैसे 10 एम एम का हम स्टील यूज कर रहे हैं, 10 एम एम का स्टील से स्टील बना रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे one into ten is equal to ten, तो ये किस में आएगा, एम एम में आएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से इसका इंक्रीज हो जाएगा लेंथ। तो टू ए प्लस बी हम फार्मूले पे आते हैं, plus two L minus bend deductions. तो आइए यूज कर लेते हैं। तो इक्वल का चिन्ह देंगे, टू ए कितना है five hundred M M plus three hundred M M minus two plus sorry plus two into hundred M M, यहाँ पे टू एल है तो हंड्रेड एम एम। ठीक है, अब इसको एक और ब्रैकेट लगाते हैं, माइनस करते हैं। अब देख लेते हैं कि हम कितने कितने एंगल पे बेंड हुआ है। ये 90 डिग्री पे बेंड हुआ है, ये भी 90 डिग्री पे बेंड हुआ है, ये भी 90 डिग्री पे बेंड हुआ है और यहाँ पे दो बेंड हुआ है। यहाँ पे दो 135 डिग्री पे और 135 डिग्री पे बेंड हुआ है। तो आइए हम इसका कटिंग लेंथ फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री तो 3 और यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई 90 डिग्री। ठीक है, हम समझने के लिए यहाँ पे लिख देते हैं, प्लस करेंगे 2, यहाँ पे 135 डिग्री, 2 135 डिग्री। ठीक है, तो एक और इक्वल का चिन्ह देंगे और टू फाइव थ्री जा five three eight hundred M M, ठीक है, eight hundred M M plus two hundred M M minus three, इसको ब्रैकेट में ही रहने देते हैं, three multiply by ninety, ninety degree पे क्या लेते हैं टू डी, तो टू लेते हैं और डी का मतलब होगा दस एम एम, ठीक है, प्लस टू लेते हैं और वन थर्टी फाइव डिग्री पे थ्री डी लेते हैं तो थ्री इंटू टेन, अभी इसको ब्रैकेट क्लोज कर देते हैं। टू और एट में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा sixteen hundred M M plus two hundred M M minus two three जा सिक्स, सिक्स टेन जा सिक्सटी, सिक्सटी प्लस थ्री वन जा थर्टी दूनी सिक्सटी, ठीक है। अब ये भी एम एम में है, ये भी एम एम में है, तो आसानी से हम डिडक्ट इसको कर लेंगे। तो एटीन हंड्रेड एम एम आ गया माइनस वन ट्वेंटी एम एम, ठीक है। अब इक्वल का चिन्ह देंगे तो एटीन हंड्रेड एम एम में से one twenty M M minus करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा sixteen hundred, sixteen hundred eighty M M, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, कटिंग लेंथ होगा। इसको अगर मीटर में हम कन्वर्ट करेंगे तो one point six eight zero metre, ये इस Stirrups का कटिंग लेंथ ये आ गया। तो इतने कटिंग लेंथ का मतलब कि एक मीटर छः सौ अस्सी एम एम का हम अगर स्टील काट देते हैं तो इस टाइप का Stirrups हमको बन जाएगा। ये इम्पोर्टेंट क्यों है civil Engineering के लिए? सपोज मान लीजिए कि आप सिंपली स्टील कटिंग करवा देते हैं, तो सब सिंपली स्टील कटिंग करवा देते हैं three hundred M M, five hundred M M multiply two, तो ये कितना आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड एम एम प्लस ये हंड्रेड हंड्रेड एम एम ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा एटीन हंड्रेड एम एम। तो एटीन हंड्रेड एम एम का विदाउट बेंड डिडक्शंस कैलकुलेट किए अगर हम इसको कटिंग लेंथ करवा देते हैं तो इतना हमारा जो स्टील है वो अधिक यूज होगा, जिसका बिल नहीं मिलता। बहुत सारे ऐसे वर्क ऑर्डर में ये रहता है कि बेंड डिडक्शंस अलाउ रहता है कि बेंड डिडक्शंस का बिल मिल जाएगा, और बहुत सारे ऐसे वर्क ऑर्डर में बेंड डिडक्शंस का बिल नहीं बनता है। और इसका कटिंग लेंथ जब बढ़ जाएगा तो या तो ये बढ़ जाएगा अपना, या तो ये बढ़ जाएगा, या तो ये बढ़ जाएगा, तो कोई ना कोई चीज़ें ज़रूर बढ़ेगी इसमें से, तो हमको जो स्टील फिक्सिंग करते टाइम बहुत दिक्कत होगा। तो इसलिए बेंड डिडक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टील कटिंग करवाते टाइम आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।